आपके वायू मंदल की सरंचना के बारे में कि हमारी वायू मंदल की बनावत कैसी है तो हमने उसमें जाना कि हमारा जो वायू मंदल है वो पांच पर्टों में विभाजित है और वो जो पर्टे हैं अड़ इस तहर से स्क्राट होती है पहली पर्टी हमारी शोग मंदल दूसरी संताप मंदल तीसरी मध्य मंदल चोथी आपकी हो गए आपकी बाहिय मंदल और पांच भी हो गए आपकी बाहिय मंदल और उसके साथ-साथ हमने इन पर्टों की क्या-क्या विशेष्टाएं हैं हमने वो भी चानी उसके बार में हमने discuss किया था मौसम और जलवायू के बारे में तो बेटा मौसम किया था दिन प्रति दिन और प्रति घंटे जो मौसम में बदलाव होते हैं हमारे वायू मंदल में जो बदलाव होता है दिन प्रति दिन प्रति घंटे जो हमारे वायू मंदल की सिती चेंज होती है उसे हम मौसम कहते हैं लेकिन एक जगया पर यदि किसी लंबे समय में दीर अब्धी के अंडर यदि वहाँ पर उसकी टोटल मौसम का एबरेज यानि वोसम निकाला जाए तो वो आपका जुलवा यूं कहलाता है आज बेटा हम बार करेंगे तापमान की कि तापमान तापमान यानि कि आपका टेंपरेचर कि तापमान क्या होता है तापमान क्या है बेटा आपका वायू में ताप बेशीतलता का परिमान जो है तापमान कहलाता है means हमारी वायू कितनी थंडी है, हमारी वायू कितनी कर्म है, उसका जो परिमान है, वो हमारा तापमान कहलाता है ठीक है, तो तापमान क्या होगे है, वायू में तापब है, शीतलता का परिमान है शीतलता का परिमान क्या कहलाता है आपका तापमान ठीक है वेटा देखें, बुक अपन कीजिए आप प्रते दिन जिस तापमान का लूभव करते हैं, वह वायू、 वंडल का तापमान होता है, क्योंकि जो तापमान हम मैसूस कर रहे हैं, वह हमारी इतनी ठंडी है उसका जो परिमान है वही तापमान कहलाता है वायू अंडल का तापमान केवल दिन और रात में ही नहीं बदलता बल्कि रितुओं के अनुसार भी बदलता है जो हमारा तापमान है वो सिरफ दिन और रात में ही नहीं बदलता बलकि रितूओं के अनुसार भी चेंज होता है क्यों? ठीक है? तापमान बदलता है क्यों मीटम? दिन के समिजू हमारी पित्वी है जब सूरे उदे होता है तो सूरे की गर्मी को प्राप्ट करती है जिसके कारण तापमान बढ़ जाता है लेकिन जब सूरे आस्क होता है तो उस वक्त बहुत सारी गर्मी है जो बहुत सारी उश्मा है उसे प्रित्वी रिलीज कर देती है जिसके कारण तापमान कम हो जाता है तो दिन और राग में तो तापमान बढ़ भड़ गटा उसके अनुसाल और रितूों के अनुसाल भी तापमान में बदला होता है जैसे गर्मी के रितू में तापमान बहुत जादा होता है जैसे आज कल देखिए आप गर्मी का मौसम चल रहा है तो तापमान देखिए आपका 42 डिग्री टेंपरेचर होता है आपका 44 डिग्री होता तो जहां हमारत आप माई है वो दिन और रात में ही नहीं बजलता बल्कि रितु के अनुसार भी बजलता है शीत रितु की अपेक्षा ग्रिश्म रितु जादा दर्म होती है आत्पन एक महत्वपून कारक है बेटा अब हम बात करते हैं आत्पन की ये में आपके वायू मंडल का एक इंपोर्टन कारक है आत्पन क्या है सूरे से आने वाली गर्मी जिसे प्रित्वी रोक कर रखती है वो आत्पन कहलाता है क्या होता ये सूरे से आने वाली गर्मी जिसे प्रित्वी रोक कर रखती है क्या कहलाता है आत्पन देखिए भूप में आत्पन इस महत्वपून कारक है जो तापमान के वित्रण को प्रभाविश करता है सूरे से आने वाली वह उज़ा जिसे प्रित्वी रोक लेती है वो आत्पन कहराती है हमने लिखा भी यहां पर आत्पन की मात्रा भूमद्य रेखा से धुगों की तरब घटती है और इस लिए तापमान भी उसी प्रकार घटता है बेटे देखिए जैसे अगे हमने यहां बना दी है हमारी पिठ्वी और पिठ्वी को दो बराबर भागों में बाढ़ रहा है आपकी भूमद्य रेखा अब जो भूमद्य रेखा पर आत्पन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि यहां पर सूरे की किरने सीधी पढ़ती है वर्ष भर ठीक है सूरे की किरने सीधी बढ़ी मतलब इस शेत्र ने सूरे की ज़्यादा गर्भी को प्राप्त किया तो यहां पर आत्पन ज़्यादा हुआ और आत्पन ज़्यादा होने के कारण यहां पर ताप्मान भी ज़्यादा हुआ लेकिन जैसे जैसे हम ध्रूगों से हम हुमते रेखा से ध्रूगों की तरफ गए यह हो गया आपका उत्तर ध्रूग और यह हो गया आपका दक्षिल हो जैसे जैसे हम पोल की तरफ जाते हैं सूरे की किरने तिर्ची पढ़ती चलिए जाते हैं तापमान हे वो कम होगा और उसके साथ वाहाँ पर आधपन की मात्रा भी कम होगी। तो यही बड़ा हमने आधपन की मात्रा भूमत यरेका से ध्रोगों की ओर धटी है। इसलिए तापमान भी उसी प्रिकार ध्टा है। क्या आप जानते हैं, क्या आप समझ गएं होगे कि तुरु बरफ से ज़ी पड़केंगें, यह जोू हमारे तुरु वहगें याँ बरफ होती है, बरफ क्यों हैं?, क्योंकि यहाँ पर सूरय की ग्रम्य या बराबर होती है लिए अलग अलग प्रकार का तापमान चाहिए कुछ फसले ज्यादा तापमान में ग्रो करती है तो कुछ फसले कम तापमान में ग्रो करती है अब गर्मी के मौसम में हम कुछ और फसलों को पाते हैं तो जैसे जैसे तापमान बढ़ेगा तो जो फसले हैं जो कम जिने कम गावों के पेक्षा शहरों का तापमान अधिक होता है यह तो शहरों में भीर भाड वाला इलाका है उसके साथ साथ वीकल्स बहुत जादा चलते हैं जिनके कारण वहां पर टेंपरेचर बढ़ जाता है पॉल्यूशन जादा है फैक्ट्रियों फैक्ट्रियों के चिम्नियों से दुवा निगलता है जिसके कारण महां पर क्या होता है टेंपरेचर बढ़ जाता है और जो सड़के हैं जो ऐसा फैर्स कंप्री पत्थर से बनी हैं सीमेट से बनी जो भावन है वह भी आपकी सूरे की गर्मी के कारण जल उते हैं और शाम होते ही वह सूरे की जो है भीर सूरे की जो उइचा है उसे बाहर की तरफ चोड़ देते हैं नगर के भीर वाले उचे भावन गर्म वाईू को रोक लेते हैं जिससे न अगरों का ताप्मान बढ़ जाता है नगर में भीर भाण वाला इलाखा या उची उची इमारतों वाले data की वह गर्म वायू को रोक वायू गर्म होगी तो वहाँ पर तापमान भी बढ़ जाएगा तो बेटे अब हम बात करते हैं वायू दाव की वायू दाव मतलब प्रिथ्वी की स्तहपर वायू द्वारा लगाया गया दाव ठीक है प्रिथ्वी की स्तहपर जब अर्ट की सरफेस पर वायू दाव लगाती है तो उसे हम वायू दाव कहते हैं देखे वेटा आपको ये जानदार आर्श चरह होगा कि वायू हमारे शरील पर कुछ दाव के साथ बल लगाती है किंतु हम इसका अनुवम नहीं कर सकते हैं अस वायू दाव का अनुवम नहीं कर सकते हैं फिक है क्योंकि वायू दाप हमारे उपर सभी दिशाओं से लगता है और हमारे श्रील विपції बल लगा रहा है चारों दिशाओं में इस तरफ हम उसे महसूस नहीं कर पाते हैं लेकिन जब तेज हम चलती है एर प्रशर ज्यादा होता है तot हम को हुँसे महसूस करें कि हमें तेज हमामे इसके विप्रिया दिशा में च Walter बहुए कुझ है वायू की स्तहले बाइव के द्वारा लगा गया दाव आपका वाईू डाबो कहा जाता है उडिस सभर कि समुधर की स्तेहबर होटा है। मुश겠습니다. जैसे मुशाय पर जाइंगे, वह व्ायू दाब खरता चला जाएगा। व्यू दाब पर शेयतिविक्रणं किसी भी स्थान में उपस्तित वायू के ताफ द्वार scenario प्रभावित होता है। अधिक ताप मानवाले शेत्रों में वायू गर्म होकर उपर उपती है क्योंकि बेटा जो गर्म वायू हो हो जाती है उसमें उपर उपने की प्रबटी होती है तो जब गर्म वायू उपर की तरफ उठती है तो वहाँ पर निम्न वायू दाब शेत्र बनता है और जब निम्न दाब शेत्र बनता है तो वहाँ पर क्या होता है निम्न दाब बादल युक्त आगाश में नम मोसम के साथ जुड़ा है मतलब जहां पंडिन दाब बनता है वहाँ पर बादर्च आते हैं और मौसम में नमी होती है कम दापमान वाले शेत्रों में वायू ठंडी होती है और इसके फलसबूप वे भारी होती है जहां पे दापमान गम होता है, वायू ठंडी होती है और ठंडी होने के कारण वायू भारी हो जाती है और भारी वायू में नीचे रहने की ही प्रवर्ती होती है और वो वहाँ पर उच्च दाब शेत्र बनाती है कौन सा दाप शेतर बनाती है वेटा उच्च दाप शेतर बनाती है और उच्च दाप के कारण वहाँ पस्ट और साफ अकाश होता है में इस वहाँ पर धूप खिलती है बादल नहीं होते वायू सदय उच दाब शेत्र से निम्न दाब शेत्र की तरफी गवन करती है जो वायू है किदर चलती है हमेशा उच दाब से निम्न दाब की ठीक है वेटा आज हमने तापमान के बारे में जाना तापमान हमने जाना कि वायों में ताप वेशी दलता का परिमान तापमान कहलाता है फिर हमने आधपन की बारे में जाना कि सूरे से आने वाली गर्मी और जिसे पित्री रोग कर रहती है वो आधपन होता है जो आपका ताप्मान है वो दिन और रात के साथ साथ रितों के नुसाल भी बदलता है और हमने जाना कि जो भूमत्य रेखा से जैसे जैसे हम धुरूप पर जाते हैं आत्पन की मात्रा कम होती चली जाती है और ताप्मान भी कम होता है प्रिट्वी की सहा पर जब वायू दाब लगाती है तो वो वायू दाब कहलाता है और वायू दाब जो है हमेशा अच्छ दाब से निम्न दाब शेत्र की तरफ ही गमन करती है फिर वायू दाब इसके आगे हम कल पढ़ेंगे